A gang of labourers can do a piece of work in 10 days, but 5 of them become absent and so that rest do the work in 12 days. Find the original number of gang. तो देखो पहले आपका यहाँ पर जो ओरिजिनल टाइम था, ओरिजिनल टाइम था वो यहाँ पर डिसाइड किया गया था कि 10 डेज में फिनिश कर देंगे। जो न्यू टाइम आया वो न्यू मतलब 5 नहीं आए पर्सन, वो आपका न्यू टाइम कितना है, 12 डेज। अब देखो यहाँ पर अगर हम रेशियो बनाएं तो रेशियो यहाँ पर आपका ये कितना हो जाता है, रेशियो टू फाइव जा और टू सिक्स जा, ये आपका टाइम का रेशियो है। तो यहाँ पर एफिशिएंसी यानी मैन एफिशिएंसी को यहाँ पर हम क्या मानेंगे, मैन। मैन का रेशियो यहाँ पर कितना हो जाएगा, रिवर्स हो जाएगा six is to five. Clear. मेरे अकॉर्डिंग यहाँ पर कितने मैन कम हुए, 1। क्वेश्चन में कितने मैन कम हो गए यहाँ पर, 5। तो 1 वाली वैल्यू कितनी है, 5, तो 6 वाली वैल्यू कितनी हो जाएगी, सिक्स फाइव जा थर्टी मैन और फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव। इतनी बात क्लियर है। आप यहाँ पर कह सकते हो कि जो ओरिजिनल मैन थे वो 30 थे, जो 5 नहीं आए हैं वो नए कितने थे, 25, जिसकी वजह से 12 डेज एक्स्ट्रा लग गए। तो एक तो तरीका ये है, आपने ओरिजिनल यहाँ से फाइंड कर लिया कितने मैन है, 30। दूसरा तरीका यहाँ पर समझ लो, दूसरा तरीका क्या है, यहाँ पर स्टार्टिंग में आपको 10 मैन और यहाँ पर सॉरी 10 डेज और मैन यहाँ पे नहीं पता, मैं यहाँ पर मैन को लेट कर लेता हूँ कितना, x is equal to time आप वर्क आपका उतना ही है और यहाँ पर चेंज हो जाएगा कितना, माइनस हो जाएंगे मैन, यानी मैन कितने हो जाएंगे, यानी डे आपके 12 हैं इंटू एक्स माइनस फाइव, इतने लोग आपके यहाँ पर कम हो जाएंगे। तो ये कितना बन जाएगा, ये आपका हो जाएगा ten x is equal to twelve x minus का सिक्सटी। टेन एक्स इधर आएगा, सिक्सटी इधर आएगा, means two x is equal to sixty. तो एक्स की वैल्यू यहाँ पर कितनी आ जाएगी, 2 से डिवाइड करेंगे, एक्स की वैल्यू यहाँ पर 30 आ जाएगी। और आपने यहाँ पर एक्स यही तो माना था कि नंबर ऑफ पर्सन कितने हैं, एक्स है, तो एक्स की वैल्यू 30 आ गई। अगेन आपका यहाँ पर आंसर कितना, 30 हो जाएगा।